सिर्फ एक मुट्ठी घी में भून कर खा लो, आपको पूरी जिंदगी शुगर, कोलेस्ट्रॉल, दिल की बीमारी, हड्डियों की कमजोरी और मोटापा कभी नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए एक कमाल की औषधि लेकर आए हैं, जिसको बनाने के लिए आपको ज्यादा झंझट करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, आज जो हम आपके लिए औषधि लेकर आए हैं उससे आपकी डायबिटीज ठीक हो जाएगी। इसमें कैलोरी की मात्रा कम होती है, इसलिए आपका वजन भी घट जाएगा। और दोस्तों, ये कोलेस्ट्रॉल रहित होता है। कोलेस्ट्रॉल, फैट और सोडियम की इसमें कम मात्रा पाई जाती है, इसलिए आपका कोलेस्ट्रॉल नियंत्रण में रहेगा अगर आप इसका सेवन करते हैं। मोटापा भी आपका कंट्रोल में रहेगा। और दोस्तों, इस औषधि में मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, तो ये हमारे दिल के लिए काफी फायदेमंद है। इसमें सोडियम की मात्रा कम होती है, इसलिए जिन लोगों का blood pressure हाई रहता है उनके लिए ये कमाल की औषधि है। और दोस्तों, अगर आप इस औषधि का सेवन करते हैं तो आपका हार्ट मजबूत बनता है और आपकी जो उम्र बढ़ने की प्रक्रिया है वो रुक जाती है, यानी आपको बुढ़ापा भी कभी नहीं आता। और दोस्तों, जो व्यक्ति थोड़ा सा काम करने के बाद ही थक जाते हैं, थकावट आ जाती है उनके शरीर में, उनको बार-बार लेटने का मन करता है, तो वो थकावट भी इससे दूर हो जाती है। और जिन लोगों को जोड़ों में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, घुटनों में दर्द रहता है, पैरों में, हाथों में या कहीं पर भी बॉडी पेन रहता है, वो इससे ठीक हो जाएगा अगर आप इसका सेवन करते हैं। और इससे शरीर की कमजोरी दूर हो जाती है, शरीर एनर्जी से भर जाता है अगर आप इस औषधि का सेवन करते हैं। दोस्तों, ये औषधि कैल्शियम से भरपूर होती है, इसलिए आपके शरीर में कैल्शियम की कभी भी कमी नहीं होगी। कैल्शियम की कमी नहीं होगी तो जाहिर सी बात है कि आपकी हड्डियां भी मजबूत बनेंगी, हड्डियों में दर्द नहीं होगा, हड्डियां मजबूत बनेंगी। दोस्तों, इस औषधि की तासीर ठंडी होती है, इसलिए गर्मियों में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इस औषधि का प्रयोग दोनों मौसम में किया जाता है, यानी सर्दी में भी आप इसका सेवन कर सकते हैं और गर्मी में भी सेवन कर सकते हैं इसका। दोस्तों, अगर इस औषधि का आप सेवन करते हैं तो जिन लोगों को कब्ज की समस्या है वो ठीक हो जाएगी। और जिन लोगों को अनिद्रा की बीमारी है, यानी उन्हें नींद नहीं आती, सारी सारी रात उनकी जाग कर निकल जाती है, तो वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। अगर वो सेवन करते हैं इस औषधि का तो उन्हें भरपूर चैन की नींद आती है, उनकी अनिद्रा की समस्या दूर हो जाती है। और दोस्तों, जिन लोगों को मधुमेह है, डायबिटीज है, उन लोगों की डायबिटीज को ये औषधि खत्म कर देती है। मधुमेह के कारण शरीर में कमजोरी सी आ जाती है, कमजोरी फील करते हैं लोग जिनको मधुमेह होता है, और, और भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन आ जाते हैं इससे जिनको मधुमेह होता है, तो वो इस औषधि का सेवन कर सकते हैं। इस औषधि से उनके शरीर में जान सी आ जाएगी, कमजोरी महसूस नहीं होगी उन्हें बिल्कुल भी। और जिन लोगों का blood pressure हाई रहता है वो इसका आराम से सेवन करे। और दोस्तों, ये एक एंटी एजिंग का काम करती है, इसलिए त्वचा को ये निखारने में बहुत हेल्प करती है। झुर्रियों से छुटकारा मिल जाता है अगर इसका सेवन किया जाए। इसमें दोस्तों फाइबर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है और कैलोरी कम होती है, तो आपका मोटापा भी इससे ठीक हो जाता है। किडनी के लिए ये हमारे बहुत ही फायदेमंद औषधि है। दिल के लिए फायदेमंद है। अगर आपको heart attack आने का डर है तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसका सेवन करने से जो हमारे अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है वो भी कंट्रोल में आ जाता है अगर आप इसका हर रोज सेवन करते हैं। शरीर की कमजोरी दूर हो जाती है। अगर हम ओवरऑल हेल्थ की बात करें तो इससे हमें बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं। स्ट्रेस दूर कर देता है। जिन लोगों को सोच लगी रहती है आगे क्या होगा या किसी के भी बारे में वो सोचते रहते हैं, ज़्यादा डरते रहते हैं, सोच सोच कर परेशान होते रहते हैं, स्ट्रेस की समस्या उन्हें वो ठीक हो जाती है। घुटनों में दर्द है, चल फिर नहीं सकते, खाट पर जकड़ा हुआ इंसान भी इस औषधि से ठीक हो जाता है। हड्डियां मजबूत बन जाती हैं लोहे की तरह अगर आप इसका सेवन करते हैं। तो अब बात आती है दोस्तों वो औषधि कौन सी है जिसके सेवन से हमें इतने सारे फायदे मिलते हैं। चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि वो औषधि कौन सी है। दोस्तों इस औषधि का नाम है मखाने। मखाने को फोक्स नट के नाम से भी जाना जाता है। इसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए गर्मी हो चाहे सर्दी, इसका प्रयोग हम दोनों मौसम में कर सकते हैं। और दोस्तों ये खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। अब बात आती है दोस्तों आपने इसका सेवन कैसे करना है, कैसे आप सेवन करें इसका कि हमें इतने सारे फायदे मिल जाए इसके। दोस्तों आपने क्या करना है, एक पैन ले लेना है या कोई पैन ले लेना है या कढ़ाई ले लेनी है, जो भी आपके घर में इजीली अवेलेबल हो, कढ़ाई पैन जो भी, उसमें आपने एक चम्मच घी डालना है, देसी घी डाल लें। इसको थोड़ा सा गर्म कर लें और गर्म होते ही दोस्तों आपने एक मुट्ठी मखाना लेना है। मखाने को आपने इसमें भून लेना है। इस तरह से आपने इसको भून लेना है और भूनने के बाद दोस्तों आपने इसका सेवन करना है। तो ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं, आप इनका प्रयोग जरूर करें। अगर दोस्तों आप इसका सेवन करेंगे तो आपकी हड्डियां मजबूत बन जाएंगी, दिल आपका स्ट्रोंग बनेगा, कोलेस्ट्रॉल की समस्या आपकी दूर हो जाएगी, डायबिटीज कंट्रोल में आ जाएगी, जोड़ों का दर्द है, बैक पेन है, हड्डियों में दर्द है, वो आपकी ठीक हो जाएगी, बुढ़ापा कभी नहीं आएगा आपको। और दोस्तों ये एंटी एजिंग का भी काम करती है, आपकी जो झुर्रियां वगैरह है वो सब खत्म कर देगी, आपके चेहरे पर निखार ला देगी, उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को ये रोक देगी, मतलब कि बुढ़ापा आपको कभी नहीं आएगा अगर आप इसका सेवन करते हैं। बेवजह की थकावट है आपको या थोड़ा सा काम करने के बाद आप थक जाते हैं तो वो थकावट भी इससे दूर हो जाती है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात इसमें है, ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करती है। हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता अगर बड़ी रहेगी, ठीक रहेगी, तो कोई भी बीमारी हमारे आसपास भी नहीं आएगी, यानी कि हम जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे अगर हम मखानों का सेवन करते हैं, क्योंकि इससे हमारा इम्यून सिस्टम बहुत ही मजबूत हो जाता है। और इम्यून सिस्टम अगर मजबूत होगा तो काफ़ी बीमारियां अपने आप ही ठीक हो जाएंगी और काफ़ी बीमारियां हमें लगने से ही दूर रहेंगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही एक मुट्ठी मखाना हर रोज घी में भूनकर खाना स्टार्ट करें। ऐसा करने से आपकी काफ़ी समस्याएं हल हो जाएंगी और आपके शरीर में ताकत आ जाएगी, फौलादी बॉडी बन जाएगी आपकी। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को Subscribe करें। Thank you दोस्तों।